को सब्सकुआ है अजेट मे jut एक जन्रल टेस्ट के वारे में फ्रेंड्स, जोसनिकर आई जानेंगे, जोном है, जी ऐस जी,। जी बेइबी, या पीएस टेस्ट के नाम से बिन को मतलब होता है जन्रल ब्लड Shags टेस्ट यहा इसको पी-स टेस्ट के नाम से भी जानते हैं, peripheral smear, तो दोस्तों, इसमें होता क्या है, यह एक blood count test होता है, जिसमें कि हमारा जो RBC count है, और हमारा जो platelet count checking किया जाता है, या WBC count को check किया जाता है, तो friends, इसमें especially blood vessels का detection किया जाता है, blood vessels को देखा जाता है, कि इनकी deficiency से कोई disorder तो नहीं हो रहा है, पेशेंट को, तो GBP, अपने आप में ही बता रहा है, blood picture, blood picture, general blood picture, और PS का मतलब होता है, peripheral smear, तो इसमें करते क्या है, friends, generally आप में WBC को मान लिजे चेक करना, WBC के five types होते हैं, जिसमें granulocyte और agranulocyte दो part होते हैं, जिसमें granulocyte में आता है आपका acidophils, basophils and neutrophils, ये तीन blood vessels होती हैं granulocyte में, और agranulocyte की बात करते हैं, तो lymphocytes and monocytes, ये WBC के part होते हैं, friends, तो इन WBC या blood vessels के deduction को बोलते हैं, GBP test, अब ये किस condition में करते हैं, माल लेजे किसी विवेक्ति को leukemia disorder है, leukemia disorder है, और किसी विवेक्ति को platelet deficiency है, ऐसा लग रहा है, तो उस condition में platelet की checking की जाती है, इसमें abnormal blood cells को देखा जाता है, abnormal blood cells के लिए ये test कराया जाता है, GBP, general blood picture test, तो इसमें आप सारे भी blood vessels के deduction करते हैं, माल लेजे RBC को आप platelet, RBC भी आप इसमें चेक करते हैं, reticulocyte, आपका erythroocyte, ये भी सारी चीज़ें देखी जाते हैं, तो GBP test में friends, especially for detection of blood vessels किया जाता है, thank you.